दोस्तों, आपको पता है कि भाई अगर उत्तर प्रदेश होमगार्ड जवानों को किसी चीज़ का इंतज़ार है बेसब्री से, तो वो है उनके PF कटौती और पेंशन लाभ को लेकर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक खुशखबरी देने वाला हूं। PF और पेंशन से रिलेटेड एक बड़ी खुशखबरी इलाहाबाद हाईकोर्ट से निकल कर आ रही है, उसके बारे में आपको डिटेल से बताने वाला हूं। वीडियो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक पूरा वीडियो देखिए। अब वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक कीजिए, क्योंकि आप लोग लाइक करने में यार कंजूसी कर देते हैं, तो कंजूसी मत कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप हैं, आपके टेलीग्राम ग्रुप हैं, आपके फेसबुक ग्रुप हैं, सभी जगह इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि भाई इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर लेना, ताकि इस तरह की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। और दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में आके ज़रूर लिखा करें अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम और आगे लिखा करें UP homeguard news today, जिससे कि दोस्तों आगे इस तरह की अपडेट देने में मदद मिलेगी। दोस्तों अगर आप हमसे अच्छे से जुड़े रहना चाहते हैं तो आप हमारे Whatsapp चैनल और फेसबुक पेज को जाकर फॉलो कर सकते हैं। दोनों का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया, आप दोनों लिंक पर क्लिक करके सीधे आप हमारे Whatsapp चैनल और फेसबुक पेज को जाकर फॉलो कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है कि भाई गोरखपुर जो हमारा ईपीएफओ कार्यालय, वहाँ के जो अभयानंद तिवारी जी थे, उन्होंने होमगार्ड डिपार्टमेंट को निर्देशित किया कि भाई आप होमगार्ड से काम लेते हैं, आप ड्यूटी कराते हैं, तो फिर उनको सामाजिक सुरक्षा के दायरे में लाया जाए। उसको लेकर भाई लेटर जारी किए गए थे, मैंने आपको डिटेल से जानकारी प्रोवाइड कराई थी। कोई भी अपडेट आती है आपका भाई आपको सबसे पहले जानकारी पूरी डिटेल से पहुंचाता है। तो उसमें साफ कहा गया था कि भाई इन स्वयंसेवकों को भी ईपीएफओ के दायरे में लाया जाए, लेकिन उस पर क्या कार्रवाई चल रही है कुछ भी पता नहीं चल रहा। अभी बीच में एक लेटर जारी किया गया था विभाग की तरफ से और उसमें कहा गया था कि भाई जो आ, दूसरे राज्यों उनमें होमगार्ड्स को क्या-क्या सुविधाएं मिल रही हैं उसको लेकर फाइल तैयार की जा रही है। लेकिन इसी बीच हाईकोर्ट से एक खुशखबरी निकल कर आ गई है आपके PF और पेंशन को लेकर। आपको बताया कि भाई हाईकोर्ट में एक केस डला हुआ है और उस केस पर तारीखें नहीं पड़ पा रही थी किसी वजह से, लेकिन अब उस केस को लेकर एक बड़ी खुशखबरी आ गई है और उस खुशखबरी को दिखाने के लिए मुझे आपको ले चलना होगा हाईकोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर, ठीक है। तो मैं आपको क्या करता हूँ, सीधे हाईकोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चलता हूँ। यहाँ पर मैं फ्लैश कर देता हूँ, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर मैंने गूगल खोल रखा है, ठीक है, क्रोम खोल रखा है, क्रोम के अंदर गूगल जो है वो खोल रखा है और इसमें सर्च कर रखा है। देखिए आपको दिख रहा होगा हाई कोर्ट स्टेटस या high court Allahabad case status, कुछ भी आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ दिख रहा होगा पहला वाला case status Allahabad high court, इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस कुछ इस तरीके से पेज आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर सर्च बाय केस नंबर, उसमें क्लिक कर देना। केस नंबर पे सर्च करने के बाद आप यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे, जैसे कि यहाँ पर केस टाइप रीड सी है, ठीक है, रीड सी डब्लू वाले ऑप्शन में आएगा, रीड सी लिखा हुआ है, ठीक है, इसको चुन लेना है। उसके बाद केस नंबर आपको दिख रहा होगा 19901, ठीक है, 19 यहाँ पर 901, ये मैंने केस नंबर डाल दिया है, ठीक है, ये PF वाला केस नंबर है। और ये केस ये डाल दिया 2020, 2020 में एक केस डाला गया था और यहाँ पर मैंने डाल दिया ये कैप्चा कोड 2658 ये डाल दिया और गो पे क्लिक कर देते हैं। गो पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा और यहाँ पर आप देखेंगे व्यू का ऑप्शन आपको दिखेगा, इस व्यू वाले पे क्लिक कर देना, ब्लू वाले पे, और आपके सामने स्टेटस आ जाएगा, ठीक है। देखिए आपको यहाँ पर लिख रहा होगा रीड सी 19901/2020, ठीक है। और ये केस स्टेटस में देखिए नेक्स्ट हियरिंग डेट 6 अक्टूबर, यानी कि आज की तारीख है। इसमें case is listed in court number 6, court number 6 में है। बेंच आईडी आ गई है पचपन उन्नासी at serial number 3017, ठीक है। तो आज इस केस की तारीख, और ये केस जो है Vinod Kumar and two other और मनीष कुमार और राजकुमार रजौरा द्वारा डाला गया है। इसके जो वकील हैं वो है अवधेश कुमार मालविया, ठीक है, अवधेश जी इसके एडवोकेट हैं। इसमें जो पार्टी बनाया गया है वो state of UP and two other, the directorate commandant of home guards और इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, इनको पार्टी बनाया गया है, ठीक है। तो ये जो केस है, इस केस को टाइम तो काफ़ी हो गया और तारीखें अब पढ़ना शुरू हो गई। केस में मुझे लग रहा है कि अब कुछ अच्छा बदलाव होने वाला है इस केस में। तारीखें पढ़ेंगी किसी भी केस में तो जाहिर सी बात है कोई उम्मीद होती है कि भाई उसमें अब जल्दी ही आदेश आने वाला है। तो ये 6 अक्टूबर की तारीख है इसमें, यानी कि आज है, और कोर्ट नंबर 6 में, ठीक है, कोर्ट नंबर 6 में इस केस की तारीख पड़ी हुई है। अब इस केस में जो भी होगा आपका भाई आपको सबसे पहले अपडेट प्रोवाइड करा देगा। आ, किसी भी आ, कहीं से भी कोई भी जानकारी आती है तो आपका भाई आपको अपडेट सबसे पहले पहुंचाता है विद प्रूफ, चाहे इलाहाबाद हाई कोर्ट से आए, चाहे सुप्रीम कोर्ट से आए या फिर आपके विभाग से आए, कोई भी अपडेट आती है आपका भाई आपको पहुंचाता है। अब देखते हैं आज क्या होता है, इसको कोर्ट की तारीख में क्या होने वाला है, देखते हैं भाई। और आप लोग भी प्रार्थना कीजिए, दुआ कीजिए कि भाई ये जो केस है ये जल्दी से फाइनल हो और आपको इसका फ़ायदा मिल सके। भाई मेरे हिसाब से तो बहुत ज़रूरी है कि भाई अगर आप किसी कर्मचारी से काम ले रहे हैं तो उसकी सामाजिक सुरक्षा की जिम्मेदारी आपकी है। भाई होमगार्ड डिपार्टमेंट जो है वो जवानों से काम तो ले रहा है और हर तरीके का काम ले रहा है, कोई सी ड्यूटी हो, यहाँ तक कि वीआईपी ड्यूटी है या चुनाव ड्यूटी है या ट्रैफिक ड्यूटी है, शांति व्यवस्था ड्यूटी है, बैंक ड्यूटी है, कोई सी भी ड्यूटी है, सब में सबसे आगे हमारे जवान दिख रहे हैं। लेकिन सामाजिक सुरक्षा के नाम पर देखा जाए तो उनको अभी कुछ भी नहीं मिल पा रहा। सामाजिक सुरक्षा के दायरे में लाते हुए उनको PF का लाभ दिया जाए। और आपको मैंने अभी एक दो दिन पहले वीडियो भी अपलोड किया था, भाई सेवानिवृत्ति पर यानी रिटायरमेंट पर हमारे जवान जो हैं वो खाली हाथ घर जाते हैं, जो उनके साथ एक बड़ा अन्याय है। जब 60 साल की उम्र हो जाएगी तो आपको विभाग से बाहर कर दिया जाएगा, रिटायरमेंट कर दिया जाएगा और आप खाली हाथ घर पे जाएंगे। खाली हाथ आगे का जीवन कैसे व्यतीत करेंगे? इसलिए मेरे हिसाब से भाई जवानों को EPF का फ़ायदा देना, PF का फ़ायदा देना, पी पेंशन का फ़ायदा देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यार आगे का जो जीवन होता है वो 60 साल के बाद का काफ़ी कठिन होता है। तो ऐसे में जब जवान 60 साल के बाद कुछ भी नहीं कर पाता तो उसके पास भले ही पाँच हज़ार या दस हज़ार की पेंशन होगी तो उससे वो अपना जीवन यापन आसानी से कर पाएगा। आप लोग भी कमेंट बॉक्स में आकर दोस्तों अपनी राय दीजिए, भाई आपकी इस मामले पर क्या राय है, आपके हिसाब से जवानों को PF और पेंशन का लाभ कितना मिलना चाहिए, आपके हिसाब से जवानों को कितनी पेंशन मिलनी चाहिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में आके लिखेंगे। वीडियो को लाइक करने में बहुत कंजूसी कर देते हैं, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम सभी जगह शेयर कीजिएगा। और हमारे साथ व्हाट्सएप चैनल पर जुड़िए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। फेसबुक पेज से जुड़िए, हमारे फेसबुक पेज का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और चलता हूँ अपने पहले इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को दबा लें ताकि फ्यूचर में हमारा हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। चलिए दोस्तों चलता हूं, अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, फिर मुलाकात होगी। Thank you.